Hello everyone, welcome back to online study zone. Static GK की शानदार क्लास में आज हम बात करेंगे डे टेन के बारे में और इसमें आपको 50 एमसीक्यू देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो के साथ एंड तक बनी रहिए। अगर आपने इससे पहले के बाकी के पार्ट्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप जा करके चेकआउट कर सकते हैं, सारी वीडियो को देखिए। आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि चित्रकला माई मदर किसने बनाई थी? चित्रकला माई मदर किसने बनाई थी? इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर ने 1912 से 13 ईस्वी में इसको बनाया था। ठीक है, बंकिम चंद्र चटर्जी की अगर हम बात करें तो इनके संबंध में हमें याद रखना है कि जो हमारा राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, इनकी रचना संस्कृत भाषा में इन्होंने ही की थी बंकिम चंद्र चटर्जी ने, राइट। इनकी अन्य जो रचना है जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहता है, अक्सर पूछा जाता है, कपाल कुंडला, देवी चौधरानी, चंद्रशेखर, ये आपको याद रखना है। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number second, pocket dynamo के नाम से किसे जाना जाता है? पॉकेट डायनेमो के नाम से किसे जानते हैं? तो पॉकेट डायनेमो के नाम से के डी जाधव को जाना जाता है। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, इंडियन एथलीट हैं ये, ध्यान रखेंगे, pocket dynamo, right. Next question क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का स्कॉटलैंड कहते हैं? भारत का स्कॉटलैंड किसे कहा जाता है? किस शहर को? जो कर्नाटक का कुर्ग है, कर्नाटक का कुर्ग है उसी को भारत का स्कॉटलैंड कहा जाता है और इसे कश्मीर सॉरी कर्नाटक के कश्मीर के रूप में भी जाना जाता है कुर्ग को, ये आपको याद रखना है। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने खेलों को उद्योग का दर्जा दिया है? खेलों को उद्योग का दर्जा दिया गया किस राज्य में? तो मिजोरम यहाँ पे सही आंसर बनता है, मिजोरम, ऑप्शन बी। अच्छा, हाल ही में मिजोरम ने अपना स्थापना दिवस मनाया इक्कीस जनवरी को। इक्कीस जनवरी को मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम ने अपना आ, जो कि यहाँ पे स्थापना दिवस मनाया इक्कीस जनवरी को, याद रखना है। और मिजोरम से संबंधित एक पॉइंट्स मैं आपको बता दूं कि हाल ही में जो वन स्थिति रिपोर्ट आई है दो हज़ार इक्कीस, उसमें वनों की प्रतिष्ठा के अकॉर्डिंग सबसे टॉप पे मिजोरम ही है, ये भी याद रखना है, चौरासी चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वनों वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश, याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है? अच्छे तरीके से पढ़िए और बताइए कि क्या सही होगा। ग्रैमी जो अवार्ड होता है वो संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, बिल्कुल सही है। बाफ्टा पुरस्कार फिल्म से संबंधित है, यानी दोनों के दोनों कथन सही है। Option C will be a right answer, ठीक है, सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? तो इसका मुख्यालय पड़ता है नीदरलैंड के द हेग। The Hague यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, ऑप्शन डी। देखिए द हेग की स्थापना जो हुई थी जून 1945 में की गई थी, लेकिन इसमें जो स्टार्ट हुआ यानी ये जो न्यायालय है वो कार्य करना स्टार्ट किया गया अप्रैल 1946 से, अप्रैल 1946 से शुरू हुआ। और इसके अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष कौन है? जॉन डोनाग्यो, जॉन डोनाग्यो। और वर्तमान में भारतीय सदस्य इसमें कौन है? तो दलबीर भंडारी, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? ज्ञानपीठ पुरस्कार से संबंधित मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें कई बार बता दिया।
तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से संबंध में सब चीज़ आपको याद होना चाहिए। तो चलिए हम छोटा सा पॉइंट यहाँ पर रिपीट कर लेते हैं। इस पुरस्कार की स्थापना 1961 में हुई थी, लेकिन प्रथम पुरस्कार 1965 में दिया गया था। किसको? जी शंकर कुरूप, यहाँ पे ऑप्शन बी होगा, मलयालम भाषा के लिए इनको दिया गया था। सुमित्रा नंदन पंत जो कि हिंदी भाषा में सबसे पहला पुरस्कार 1968 में इनको दिया गया, इनकी पुस्तक चिदम्बरा के लिए, इनकी रचना चिदम्बरा के लिए, ठीक है। महिला की बात करें तो आशापूर्णा देवी जी थी जो कि उनको मलयालम भाषा के लिए दिया गया था और अंग्रेजी भाषा में 2015 में अमिताभ घोष को द शैडो लाइन्स के लिए दिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ओलंपिक खेलों में महिलाओं की भागीदारी सर्वप्रथम कब हुई थी? ओलंपिक स्टार्टिंग हुआ था, आधुनिक ओलंपिक स्टार्टिंग अठारह सौ छियानवे को हुआ था, लेकिन इसमें महिला की भागीदारी पेरिस ओलंपिक 1900 से स्टार्ट हुआ, option B. A house for mister Biswas नामक पुस्तक के लेखक कौन है? A house for mister Biswas, तो ध्यान रखिएगा a house for mister Biswas पुस्तक के लेखक यहाँ पे सही आंसर बन जाता है option B, B S Naipaul. B S Naipaul यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। और इनके संबंध में बहुत सारी चीज़ें आपके जानना होगा, जैसे कि इनका पूरा नाम क्या है, तो विद्याधर सूरज प्रसाद नायपॉल। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इनकी जो रचनाएं हैं वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि 2001 में इनको नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था साहित्य के क्षेत्र में। अब जब नोबेल पुरस्कार इनको मिल चुका है तो आपको पता ही कितना पॉपुलर है। और साथ ही साथ इनको उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर में जो कि इन अ फ्री स्टेट, इनकी जो रचना थी नोबेल था इन ए फ्री स्टेट, इसके लिए मैन बुकर पुरस्कार दिया गया। और साथ ही साथ इसके कुछ वर्षों के बाद 1979 में पुनः इनको फिर से बुकर पुरस्कार दिया गया था a bend in the river. ये दोनों जो पुस्तक मैंने आपको बताया, in a free state, a bend in the river, ये दोनों पुस्तक अक्सर पूछे जाती हैं। और साथ ही साथ a book sorry a house for mister Biswas, ये भी कई बार पूछा गया। तो इन सभी चीज़ों को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि स्पेन की मुंबई के नाम से प्रसिद्ध है। स्पेन की मुंबई, स्पेन की मुंबई के नाम से प्रसिद्ध है Barcelona, Barcelona option B. Spain की जो राजधानी होता है वो मैड्रिड होता है, ये ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, टू लाइव्स किसने लिखा? टू लाइव्स किसने लिखा? तो टू लाइव्स को लिखा गया विक्रम सेठ के द्वारा, यानी ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। इनकी जो रचनाएं थी और जैसे कि a suitable boy, the golden gate, और इनकी जो माता थी लीला सेठ। लीला सेठ आपको पता होगा दिल्ली उच्च न्यायालय की पहली जो न्यायाधीश बनी थी ये, यानी कि ध्यान रखना है दिल्ली उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश बनी थी लीला सेठ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पारिस्थितिकी विज्ञान जो केंद्र है वो बेंगलुरु, बिल्कुल सही। भारतीय वन्य प्राणी संस्थान देहरादून, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कोलकाता नहीं, यहाँ पे भोपाल होगा। और बाकी में कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर गोविंद वल्लभ पंत जो संस्थान अल्मोड़ा सही है। तो गलत यहाँ पे ऑप्शन सी होगा जो कि हम चेंज करेंगे। निम्न में से किस वर्ष रेड क्रॉस को शांति का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया? रेड क्रॉस जिसकी स्थापना अठारह में हुई थी, 8 मई अठारह को आठ मई अठारह सौ तिरसठ को हेनरी ड्यूरेंट के द्वारा। और इन्हें हम कह सकते हैं उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ चौवालीस और उन्नीस सौ तिरसठ नोबेल पुरस्कार दिया गया, शांति का नोबेल पुरस्कार। उन्नीस सौ सतहत्तर में नहीं दिया गया, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। और शांति का नोबेल पुरस्कार कहाँ पे दिया जाता है? नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है, ये याद रखेंगे। किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक नगर कहा जाता है? किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक नगर कहा जाता है? इलेक्ट्रॉनिक नगर के रूप में हम लोग बेंगलोर को जानते हैं, ऑप्शन डी बेंगलोर। क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों की कक्षाओं के बीच स्थित है? क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के कक्षाओं के बीच स्थित है? तो मंगल एवं बृहस्पति। मंगल का जो सबसे छोटा उपग्रह है, मंगल के दो उपग्रह हैं, डिमोस और फेबोस, तो सबसे छोटा डिमोस होता है, जबकि बृहस्पति का सबसे जो बड़ा उपग्रह है वो गैनीमीड है, और हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा अब तक गैनीमीड ही है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट वन है कि मुरुगप्पा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? मुरुगप्पा गोल्ड कप का संबंध किस खेल से? तो इनका संबंध हो जाता है हॉकी, ऑप्शन डी हॉकी। ठीक है फ्रेंड्स, साथ साथ हॉकी सेट कप और ट्रॉफी मैंने यहाँ पे लिख रखा है, जैसे Beighton cup, Nehru trophy, Stanley cup, Aga Khan cup, Dhyanchand trophy, Wellington cup. तो इन सभी चीज़ों को याद रखना है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि बेलारूस की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? बेलारूस की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो बेलारूस की राजधानी होता है मिन्स्क। मिन्स्क यहाँ पे ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, ध्यान रखिएगा। और इसकी जो मुद्रा होती है रूबल होता है। ब्रुसेल्स जो आपने देखा नीचे, ब्रुसेल्स बेल्जियम की राजधानी है। वह कौन सी सबसे बड़ी धारा है जिस जिसे उसके काले पानी के कारण काली धारा के नाम से भी जाना जाता है? काली धारा के नाम से भी जाना जाता है, वो है जापान की काली धारा के नाम से जानते हैं क्यूरोसियो, यानी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि प्रशांत महासागर की धारा है। ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कहाँ से की गई थी? तो प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था कहाँ, कब? 1973 में। और प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी उत्तराखंड के जिम कार्बेट नेशनल पार्क से। C will be right answer. अगला क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पोलो के पारंपरिक खेल के प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? पोलो, तो पोलो में प्रत्येक जो टीम होता है उसमें प्लेयरों की संख्या फोर होता है। अगर आपसे पूछ ले कि वाटर पोलो में प्लेयर की संख्या कितनी होती है वाटर पोलो में, तो वाटर पोलो में सात होता है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, बास्केटबॉल में पाँच होता है, इसे भी याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक किसे माना जाता है? भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा option B, doctor Vikram Sarabhai. Option हम बी को टिक करेंगे। ठीक है, और एपीजे अब्दुल कलाम जो है इनको आपको पता ही है कि इन्हें हम लोग मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं, तो यहाँ पे सही आंसर फिलहाल बनेगा ऑप्शन बी, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है?
क्या होगा इस प्रश्न का राइट आंसर? स्ट्रेट ड्राइव पुस्तक के लेखक कौन है? स्ट्रेट ड्राइव इस पुस्तक के लेखक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा, सुनील गावस्कर। सुनील गावस्कर बी को टिक करेंगे। साथ साथ कपिल देव बाजी की जो रचनाएं हैं जो अक्सर पूछा जाता है उनको याद रखना है। इसका हम यहाँ पे कह सकते हैं क्रिकेट माई स्टाइल, ठीक है, क्रिकेट माई स्टाइल। साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम बात करें प्रकाश पादुकोण जो कि बैडमिंटन से संबंध रखते हैं, इनका संबंध एक जो कि रचना है टच प्ले, ये याद रहेगा टच प्ले। विश्वनाथन आनंद, ये याद रखेंगे विश्वनाथन आनंद, यहाँ पे जिनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सबसे पहले दिया गया था, my best game of chess और साथ ही साथ माई कैरियर इनकी रचना है। तो इन सभी चीज़ों को याद रखते चलना है। अगला क्वेश्चन की स्वतंत्रता, समानता, बंधुता, यह जो नारा है वस्तुतः दिया गया था कब? ये जो नारा है वो कब दिया गया था? तो ये नारा दिया गया था फ्रांसीसी क्रांति से संबंध रखता है, ऑप्शन बी फ्रांसीसी की क्रांति। अच्छा, फ्रांसीसी क्रांति हुई कब थी? कितने लोग कमेंट करके सही आंसर बताएंगे? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा फ्रांस की क्रांति कब हुई थी। नेक्स्ट वन है कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पे ध्यान देंगे, सरोजिनी नायडू जी की गोल्डन थ्रेशोल्ड बिल्कुल सही है। भारत छोड़ो आंदोलन अरुणा आसफ अली के साथ संबंध रखते हैं। बहुविवाह ईश्वरचंद विद्यासागर, लेकिन राजा राम मोहन राय के साथ सोम प्रकाश गलत है। सोम प्रकाश भी ईश्वरचंद विद्यासागर के साथ ही होगा, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी जो कि गलत पॉइंट बन जाता है। चलिए तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि हमारे एप्लीकेशंस पे साइंस की बैच स्टार्ट हो चुकी है, खास करके NTPC, CBT 2 और ग्रुप डी एग्जाम्स को देखते हुए, जो कि जिस तरह से पिछली बार क्वेश्चंस पूछे गए थे उसी के पैटर्न पे सारे क्वेश्चंस अरेंज किया जाता है और आपको ये क्वेश्चंस बाइलिंगुअल दिए जाते हैं, क्योंकि सभी लोगों ने डिमांड किया था कि क्वेश्चंस को बाइलिंगुअल रखिए, तो हमने बाइलिंगुअल रख दिया है। और बिल्कुल टीसीएस के पैटर्न को फॉलो करते हुए जिस तरह के प्रीवियस क्वेश्चंस पूछे गए उसी के पैटर्न पे क्वेश्चंस को अरेंज किया जाता है। सबसे पहले तो आपको एमसीक्यू वीडियो भी दिया जाता है और साथ ही साथ ऑनलाइन प्रैक्टिस क्यूज़ भी दिया जाता है ताकि आप बाद में प्रैक्टिस कर सको। अगर आप इस कोर्स को जुड़ना चाहते हैं तो इस कोर्स की प्राइस 149 रखी गई है, आप जुड़ सकते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन वाले एप्लीकेशंस की लिंक रखी गई है, एप्लीकेशंस को डाउनलोड करिए, स्टोर सेक्शन में जाइए और इस कोर्स को ज्वाइन करिए। अगला क्वेश्चन बनता है कि राष्ट्रमंडल का महासचिव चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? राष्ट्रमंडल के महासचिव चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? कमलेश शर्मा। कमलेश शर्मा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन की 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक रही? जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक रही और वो इकलौता राज्य था नागालैंड। नागालैंड बिल्कुल सही आंसर बनेगा, C will be right answer. उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षण का क्या था? परमाणु परीक्षण का जो नाम रखा गया था उसका नाम क्या था? कोड कह सकते हैं। तो इसका नाम रखा गया था ऑपरेशन शक्ति, ऑपरेशन शक्ति। और स्माइलिंग जो बुद्धा है, स्माइलिंग बुद्धा, ये पहला जो परमाणु परीक्षण किया गया था 1974 में उसका रखा गया था। देखिए 1998 में जो हुआ था दूसरा पोखरण परीक्षण, तो ये कब हुआ था? ग्यारह मई, ग्यारह मई, ग्यारह से चौदह मई हुआ था। तो यहाँ पे ग्यारह जो मई है इसको राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में भी प्रत्येक वर्ष हम लोग मनाते हैं, ये आपको याद रखना है। और यहाँ पे जो पहला हुआ था ना स्माइलिंग बुद्धा था पहला, उसको भी याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन क्या है कि कुष्ठ रोगी दिवस, कुष्ठ रोधी दिवस जो है वो प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? कुष्ठ रोधी दिवस प्रत्येक वर्ष मनाते हैं तीस जनवरी को। तीस जनवरी को शहीद दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। बारह जुलाई यहाँ पे जो देख रहे हैं मलाला यूसुफजाई के दिवस के रूप में मनाते हैं। ग्यारह जुलाई विश्व जनसंख्या दिवस और बीस मार्च को हम लोग दो चीज़ों को मनाते हैं। बीस मार्च को पहला जो हुआ वो आपका गौरैया दिवस, साथ ही साथ दूसरा वर्ल्ड हैप्पीनेस जो दिवस होता है ये भी होता है, दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली में पुराना किला के सामने खैरुल मस्जिद मंजिल नामक मदरसा का निर्माण किसने करा था? खैरुल मंजिल नामक मदरसा का निर्माण किसने करा था? इसका निर्माण कराया गया था किसके द्वारा? तो महाम अनागा के द्वारा, यानी D will be a right answer. निम्नलिखित में से किस देश में माओरी जनजाति पाई जाती है? माओरी जनजाति पाई जाती है बताइए किस देश में? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि न्यूजीलैंड। माओरी जनजाति का संबंध न्यूजीलैंड से, जबकि मसाई जनजाति जो होता है वो तंजानिया से संबंध रखता है। तो फिलहाल यहाँ पे बी बिल्कुल सही आंसर है। अच्छा, अमेरिका से भी यहाँ पे कुछ जनजातियाँ मेरे पास हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, अमेरिका में कुछ जनजातियाँ हैं जिनका नाम नवाजो कह सकते हैं, चेरोकी और साथ ही साथ सोक्स, ये तीन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये याद रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बनता है कि विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर यानी कि तिरुपति का जो मंदिर है निम्नलिखित पहाड़ियों में से किस में अवस्थित है? तिरुपति का जो मंदिर है वो किस पहाड़ी में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश के सेलाचलम, सेलाचलम यानी ऑप्शन बी को टिक करेंगे, सेलाचलम। शिवराय की पहाड़ी तमिलनाडु में पड़ता है, ये बहुत ज़्यादा पूछा गया तो याद रहेगा शिवराय की पहाड़ी तमिलनाडु में। भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो यहाँ पे सही आंसर 1985, 1985, 21 मार्च 1985 यहाँ पे सही आंसर होगा। 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस के रूप में भी मनाते हैं, ये भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन, सूची वन को सूची दो के साथ मिलान करना है और देखना सही कथन क्या होगा। तो चलिए देखते हैं। अगर अनाई मोदी की बात करें तो अनाई मोदी का संबंध केरल से होगा, केरल यानी कि फर्स्ट का तीन के साथ। तो फर्स्ट का तीन कहाँ पे मिल रहा है? सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन में मिलता है। बाकी कोई मैच करके देखते हैं, जैसे कि उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो नंदा देवी उत्तराखंड में, यानी सी का दो के साथ बिल्कुल सही। तमिलनाडु देखिए यहाँ पे डोडा बेटा तमिलनाडु डी का फर्स्ट के साथ, और नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी सारामती होता है तो यहाँ पर मिल रहा है बी का फोर के साथ। तो कुल मिलाकर सही आंसर हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाता है, राइट। अगला क्वेश्चन है कि हबनटोटा बंदरगाह कहाँ स्थित है? हबनटोटा जो बंदरगाह है वो कहाँ स्थित है? तो हबनटोटा बंदरगाह का संबंध हो जाता है श्रीलंका से, श्रीलंका ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहा जाता है? स्ट्रेंजर गैस के नाम से जानते हैं, बताइए किसे? स्ट्रेंजर गैस के नाम से जिनॉन को जाना जाता है, सी बिल्कुल सही आंसर बनता है सी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है?
तो ध्यान दीजिएगा, जोग जो है कर्नाटक में शरावती नदी पर बिल्कुल सही, पापनासम ये आंध्र प्रदेश में पड़ता है ना कि हिमाचल प्रदेश में, धुआंधार मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर, हुंडरू स्वर्णरेखा नदी पर झारखंड में। तो ये सभी सही है, लेकिन ऑप्शन बी जो कि पॉइंट गलत था, इसे आप सुधार करेंगे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदैव बना रहेगा? गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदैव बना रहेगा, ये बात किस अधिवेशन में कही गई थी महात्मा गांधी जी के द्वारा? तो कराची अधिवेशन 1931, इसके अध्यक्ष कौन थे, यानी कि इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी कराची अधिवेशन? तो आप नीचे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है, अध्यक्ष कौन थे। अगला क्वेश्चन, नाबार्ड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और बताएं कि कौन सा कथन असत्य है। नाबार्ड, तो चलिए अब यहाँ पे देखते हैं। नाबार्ड का full form National Bank for Agriculture and Rural Development, बिल्कुल सही है, आप इस फुल फॉर्म को याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता रहता है। इसकी स्थापना 12 जुलाई 1988 को की गई थी, ये पॉइंट गलत है क्योंकि इसकी स्थापना 12 जुलाई 1982 को किया गया था, 1982 को किया गया था, राइट। और इसकी स्थापना के सुझाव किसने दिया था? शिवरमन समिति ने दिया था, तो ये भी बिल्कुल सही है। और इसके वर्तमान जो अध्यक्ष हैं गोविंद राज, राजुलू जो चिंताला है वो है, यानी कि जी आर चिंताला, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे कह सकते हैं पॉइंट बी जो कि गलत था, इसे आप सुधार करेंगे और इसे हम ऑप्शन बी को टिक आउट करके आगे बढ़ेंगे। खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पे? खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है? तो ध्यान रखिएगा, खाद्य एवं कृषि संगठन का जो मुख्यालय है वो रोम में पड़ता है, इटली की राजधानी रोम में पड़ता है। नैरोबी की बात करें तो केन्या की राजधानी जो नैरोबी है, यहाँ पे यूएनईपी का मुख्यालय पड़ता है। यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम ये होता है, तो इसका नैरोबी याद रखेंगे। पेरिस की बात करें तो इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था, पेरिस यूनेस्को का मुख्यालय आपका पेरिस पड़ता है। और जिनेवा में याद रखिएगा W T O, W T O Geneva में तो बहुत सारे का मुख्यालय, लेकिन डब्ल्यू टी ओ आप फिलहाल यहाँ पे याद रखो फेमस हो जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? कलोल जो खनिज तेल उत्खनन क्षेत्र है वो किस राज्य में? कलोल, कलोल का संबंध गुजरात, सी को टिक करेंगे गुजरात। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बेमेल है, कौन गलत तरीके से मैच किया गया, कौन सही नहीं है? तो रेखी समिति का संबंध अप्रत्यक्ष कर से है, तो यहाँ पे हम कहेंगे ऑप्शन ए जो कि गलत है। बाकी किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इन सभी को अच्छे से याद रखिएगा। यहाँ पे रंगराजन समिति अक्सर पूछा जाता है, भुगतान संतुलन, और साथ ही साथ गोईपुरिया समिति बैंकिंग सेवा सुधार, इसे याद रखेंगे। अंत्योदय अन्य कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था? अंत्योदय अन्य कार्यक्रम स्टार्ट किया गया था पच्चीस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर दो हज़ार ईस्वी को, पच्चीस दिसंबर दो हज़ार ईस्वी को स्टार्ट किया गया था। और इसका कार्य था गरीबों में सबसे अधिक गरीब की मदद करना। D will be right answer. जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार बिहार राज्य में लिंगानुपात कितना है? बिहार राज्य में लिंगानुपात कितना है?
देखिए बिहार राज्य में लिंगानुपात की बात करें तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा नौ सौ अट्ठारह, नौ सौ अट्ठारह बिल्कुल सही। और अगर बच्चों की बात करें, बच्चों के लिंगानुपात, तो यहाँ पे नौ सौ पैंतीस हो जाएगा। और साथ ही साथ ग्यारह सौ छः की बात करें तो घनत्व ये हो जाता है बिहार राज्य का घनत्व, जो कि सभी स्टेट और सभी यूनियन टेरिटरीज में सबसे ज़्यादा है, यानी कि ग्यारह सौ छः। ठीक है, तो इन सभी पॉइंट्स को आपको याद रखना है। अच्छा, कुछ और पॉइंट्स मैं आपको बताता हूँ, जैसे ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करें कि अंत्योदय कार्यक्रम, ऊपर में जो क्वेश्चंस देखा था, अंत्योदय कार्यक्रम को सबसे पहले लागू कहाँ पे किया गया था, किस स्टेट में, क्योंकि पिछली बार ये क्वेश्चंस पूछा गया था, पैंसठवीं जो bpsc की परीक्षा थी उसमें ये क्वेश्चंस पूछा गया कि सर्वप्रथम अंत्योदय अन्य कार्यक्रम की स्टार्टिंग किस स्टेट में हुआ था, तो राजस्थान, ये आपको याद रखना है। ठीक है, राजस्थान ये याद रखिएगा। और अभी हम जो परसेंटेज की बात कर रहे थे तो इसमें साक्षरता दर कितनी है, भारत की, सॉरी भारत नहीं, बिहार की साक्षरता दर कितना है, तो साक्षरता दर इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत याद रखिएगा। और बिहार की जो जनसंख्या है वो भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत होता है, आठ दशमलव छः प्रतिशत, आठ दशमलव छः प्रतिशत। चलिए, सोनाड़ी किसकी नस्ल है, सोनाड़ी किसकी नस्ल है, तो ये जो कि यहाँ पे हम कह सकते हैं ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, भेड़। सोनाड़ी भेड़ की नस्ल है, ऑप्शन डी। इनमें से किन शहरों में अलकनंदा और भागीरथी नदी मिलकर के गंगा नदी बनाती हैं? अलकनंदा और भागीरथी का संगम कहाँ पे होता है? तो अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है देवप्रयाग में। देवप्रयाग ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर होगा। रुद्रप्रयाग में किसका संगम होता है? रुद्रप्रयाग में याद रखिएगा, यहाँ पे हम कह सकते हैं अलकनंदा और मंदाकिनी, अलकनंदा और मंदाकिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन खरीफ की फसल नहीं है? खरीफ की फसल निम्नलिखित में से कौन नहीं है? तो यहाँ पे हम सरसों जो देख रहे हैं, सरसों रबी की फसल के अंतर्गत आता है। रबी फसल की बात अगर हम कर रहे हैं तो रबी फसल से कुछ पॉइंट्स याद रखना है, जैसे इसके अंतर्गत अन्य जो फसलें हैं वो कौन कौन सी है। चना, जौ, गेहूँ, अरहर, राई, मटर, ये सभी इसके अंतर्गत आता है। और इसकी जो बुआई की जाती है कब की जाती है, तो इसकी बुआई हम करते हैं, इसके लिए एक छोटा सा मैंने तरीका बताया था आपको, ओनमा याद रखिए, ओनमा, ठीक है, ओनमा। अभी क्या है ओनमा मतलब ये स्टार्टिंग के दो लेटर बुआई और लास्ट के दो लेटर कटाई। तो अक्टूबर नवंबर में इसकी बुआई की जाती है और मार्च अप्रैल में इसकी कटाई कर ली जाती है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं, राइट। और इसी तरह से हम अगर हम बात करें खरीफ फसल तो इसको हम जूजू नदी से याद रखते हैं, जूजू नदी। देखिए जूजू नदी याद रखिएगा, अगर इस तरह से लिखता हूँ जूजू नदी, तो इसकी जो बुआई होती है जून जुलाई में बुआई की जाती है, जबकि नवंबर दिसंबर में कटाई की जाती है खरीफ फसल, ठीक है। अगला प्रश्न, किस राज्य ने जनसेवक योजना और जनस्पंदन योजना की शुरुआत की है? जनसेवक योजना, जनस्पंदन योजना जो कि ये नागरिकों की शिकायतों को दूर करने के उद्देश्य से स्टार्ट किया गया कर्नाटक में, तो बी बिल्कुल सही आंसर होगा कर्नाटक।
किसे नेल्सन मंडेला नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? नेल्सन मंडेला नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किसे किया गया? Ajay Kumar Sharma, option A Ajay Kumar Sharma. Launch पुस्तक द सिनेमा ऑफ सत्यजीत रे के लेखक कौन है? The cinema of Satyajit Ray के लेखक कौन है? Bhaskar Chattopadhyay. Bhaskar Chattopadhyay, option D will be right answer. देखिए आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, नीली नील नदी निम्नलिखित इनमें से किस झील से निकलती है? नीली नील नदी यानी कि ब्लू जो नाइल रिवर है वो किस झील से निकलता है? तो सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन हम बी, ताना झील। ताना झील पूर्वी अफ्रीका के इथोपिया देश में ये सबसे बड़ी झील है, याद रखिएगा इथोपिया में पड़ता है। और नीली जो नील नदी है यानी कि ब्लू नाइल रिवर है यहीं से निकलता है। जबकि नील नदी की बात करें तो नील नदी कहाँ से निकलता है? विक्टोरिया झील से, ये आपको याद रखना है, विक्टोरिया झील से। ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.